हर हर महादेव दोस्तों, ओम नमः शिवाय। दोस्तों, आज हम बात करेंगे सावन मास में पड़ने वाली अमावस्या तिथि के बारे में। इस साल 2023 में सावन मास की हरियाली अमावस्या पर सोमवती अमावस्या का संयोग बन रहा है। इसी दिन सावन सोमवार भी है। आए जानते हैं जुलाई महीने में पड़ने वाली सोमवती अमावस्या की शुभ तिथि के बारे में, साथ ही शुभ मुहूर्त, महत्व और इस दिन हमको कौन से उपाय करने चाहिए जिससे हमारे घर में सुख शांति बनी रहे और धन का आगमन भी हो। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे एक निवेदन है कि अगर आपको हमारी ये जानकारी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, इस साल साल 2023 में तीन सोमवती अमावस्या का संयोग बन रहा है। इस साल फाल्गुन, सावन और कार्तिक माह में सोमवती अमावस्या होगी। हम आपको बता दें कि 20 फरवरी 2023 को सोमवार के दिन पड़ने वाली फाल्गुन माह की सोमवती अमावस्या को हम मना चुके हैं और अब 17 जुलाई 2023 को सावन माह की अमावस्या सोमवार के दिन होगी। इसे भी सोमवती अमावस्या के रूप में मनाया जाएगा। कार्तिक माह की अमावस्या 13 नवंबर को मनाई जाएगी। इस दिन भी सोमवार का दिन होगा, इसलिए इसे भी सोमवती अमावस्या के रूप में मनाया जाएगा। दोस्तों, सावन माह की अमावस्या को हरियाली अमावस्या भी कहा जाता है। पुराणों के अनुसार हरियाली अमावस्या को पर्यावरण संरक्षण दिवस के रूप में मनाने की परंपरा है। इस दिन महादेव की पूजा के साथ साथ पितरों की भी पूजा करनी चाहिए और साथ ही पौधा को भी रोपना चाहिए, क्योंकि दोस्तों हिंदू धर्म में वृक्षों को भगवान के रूप में पूजा जाता है। इस साल सावन की हरियाली अमावस्या बहुत खास होने वाली है, क्योंकि इस दिन सावन सोमवार के साथ सोमवती अमावस्या का भी संयोग बन रहा है। आइए जानते हैं सावन की सोमवती अमावस्या कब है, मुहूर्त और उसका महत्व। दोस्तों, इस वर्ष 2023 में सावन माह की सोमवती अमावस्या 17 जुलाई को पड़ने वाली है। इस दिन श्रावण माह का दूसरा सावन सोमवार भी पड़ रहा है। ये साल 2023 की दूसरी सोमवती अमावस्या होगी। अमावस्या और सोमवार दोनों ही दिन शिव जी की पूजा के लिए खास मानी जाती है और ऊपर से सावन का महीना भी है। ऐसे में इस दिन सभी भक्तजनों को दोगुना फल प्राप्त होता है। सावन सोमवती अमावस्या तिथि शुरू हो जाएगी 16 जुलाई 2023 को रात दस बजकर आठ मिनट पर और इसी के साथ इसका समापन होगा 18 जुलाई 2023 प्रातः बारह दशमलव शून्य एक मिनट पर। दोस्तों, आए जान लेते हैं सावन सोमवती अमावस्या के महत्व के बारे में। दोस्तों, सावन में सोमवती अमावस्या का संयोग बहुत ही उत्तम फलदायी माना जाता है। जो महिलाएं सावन सोमवती अमावस्या पर व्रत रखकर शिव जी को पूजा आराधना करती हैं, उन्हें सदा सुहागवती रहने का वरदान प्राप्त होता है। सोमवती अमावस्या के प्रभाव से पति और संतान की आयु लंबी होती है। कहते हैं कि ये व्रत करवा चौथ के समान ही फलदायी माना जाता है। इस दिन स्नान दान कर शिवलिंग का कच्चे दूध और गंगाजल से अभिषेक करने पर पितृ दोष, कालसर्प दोष से भी मुक्ति मिलती है। साथ ही पूर्वजों की कृपा से परिवार में खुशहाली भी आती है। दोस्तों, सोमवती अमावस्या के दिन हमको क्या क्या करना चाहिए, आइए उसके बारे में भी हम जान लेते हैं।
दोस्तों, सावन की सोमवती अमावस्या के दिन हमको पीपल का साथ ही तुलसी, नीम, आंवला या बेलपत्र का एक एक पौधा लगाना चाहिए। ऐसा करने से हमारे ग्रह के सभी दोष नष्ट हो जाते हैं। इसके साथ ही आपको सावन की सोमवती अमावस्या के दिन सुबह पीपल के पेड़ में कच्चा दूध अर्पण करना चाहिए और सात बार पीपल के पेड़ की परिक्रमा करनी चाहिए और शाम को पीपल के पेड़ के नीचे एक दीपक जलाना चाहिए। इससे शनिदेव, भगवान शिव और माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है। दोस्तों, सोमवती अमावस्या के दिन ही आपको पितरों के नाम से जल में तिल डालकर दक्षिण दिशा में तर्पण करना चाहिए। इस दिन तर्पण करने से पितरों को तृप्ति मिलती है और वे हमको आशीर्वाद भी देते हैं। दोस्तों, अगर आप सोमवती अमावस्या के दिन शिवलिंग पर दही से अभिषेक करते हैं और बेलपत्र चढ़ाते हैं तो दोस्तों नौकरी और व्यापार में आ रही बाधाओं को दूर करने के लिए आपको सोमवती अमावस्या के दिन शिवलिंग पर दही से अभिषेक करना चाहिए और बेलपत्र अर्पित करना चाहिए। दोस्तों, सोमवती अमावस्या के दिन भगवान विष्णु के अलावा पितरों के निमित्त गीता के सातवें अध्याय का पाठ भी आपको करना चाहिए। सोमवती अमावस्या की रात को अगर किसी कुएं में एक चम्मच कच्चा दूध और एक सिक्का डाल दे तो दरिद्रता से छुटकारा मिलता है और धन का भी आगमन होता है। आए अब सुनते हैं सोमवती अमावस्या से जुड़ी एक कथा। एक गरीब ब्राह्मण परिवार था। उस परिवार में पति पत्नी के अलावा एक पुत्री भी थी। वो पुत्री धीरे धीरे बड़ी होने लगी। उस पुत्री में समय और बढ़ती उम्र के साथ सभी स्त्रियोचित गुणों का विकास हो रहा था। वो लड़की सुंदर, संस्कारवान एवं गुणवान थी, किंतु गरीब होने के कारण उसका विवाह नहीं हो पा रहा था। एक दिन उस ब्राह्मण के घर एक साधु महाराज पधारे। वो उस कन्या के सेवाभाव से काफी प्रसन्न हुए। कन्या को लंबी आयु का आशीर्वाद देते हुए साधु ने कहा कि इस कन्या के हथेली में विवाह योग्य रेखा नहीं है। तब ब्राह्मण दंपति ने साधु से उपाय पूछा कि कन्या ऐसा क्या करे कि उसके हाथ में विवाह योग बन जाए। साधु ने कुछ देर विचार करने के बाद अपनी अंतर्दृष्टि से ध्यान करके बताया कि कुछ दूरी पर एक गांव में सोना नाम की धोबिन जाति की एक महिला अपने बेटे और बहू के साथ रहती है, जो बहुत ही आचार विचार और संस्कार संपन्न तथा पति परायण है। यदि यह कन्या उसकी सेवा करे और वो महिला इसकी शादी में अपने मान का सिंदूर लगा दे, उसके बाद इस कन्या का विवाह हो तो इस कन्या का वैधव्य योग मिट सकता है। साधु ने ये भी बताया कि वो महिला कहीं आती जाती नहीं है। ये बात सुनकर ब्राह्मणी ने अपनी बेटी से धोबिन की सेवा करने की बात कही। अगले दिन कन्या प्रातः काल ही उठकर सोना धोबिन के घर जाकर साफ सफाई और अन्य सारे काम करके अपने घर वापस आ जाती। एक दिन सोना धोबिन अपनी बहू से पूछती है कि तुम तो सुबह ही उठकर सारे काम कर लेती हो और पता भी नहीं चलता। बहू ने कहा, माँ जी, मैंने तो सोचा कि आप ही सुबह उठकर सारे काम खुद ही खत्म कर लेती हैं, मैं तो देर से उठती हूँ। इस पर दोनों सास बहू निगरानी करने लगी कि कौन है जो सुबह ही घर का सारा काम करके चला जाता है। कुछ दिनों के बाद धोबिन ने देखा कि एक कन्या अंधेरे में घर में आती है और सारे काम करने के बाद चली जाती है। जब वह जाने लगी तो सोना धोबिन उसके पैरों पर गिर पड़ी, पूछने लगी कि आप कौन हैं और इस तरह छुपकर मेरे घर की चाकरी क्यों करती हैं। तब कन्या ने साधु दोबारा कही गई सारी बात बताई।
सोना धोबिन पति परायण थी, उसमें तेज था, वो तैयार हो गई। सोना धोबिन के पति थोड़ा अस्वस्थ थे। उसने अपनी बहू से अपने लौट आने तक घर पर ही रहने को कहा। सोना धोबिन ने जैसे ही अपने मांग का सिंदूर उस कन्या की मांग में लगाया, उसका पति मर गया। उसे इस बात का पता चल गया। वो घर से निराजल ही चली थी, ये सोचकर कि रास्ते में कहीं पीपल का पेड़ मिलेगा तो उसे भंवरी देकर और उसकी परिक्रमा करके ही जल ग्रहण करेगी। उस दिन सोमवती अमावस्या भी थी। ब्राह्मण के घर मिले पुए पकवान की जगह उसने ईंट के टुकड़ों से 108 बार भंवरी देकर 108 बार पीपल के पेड़ की परिक्रमा की और उसके बाद जल ग्रहण किया। ऐसा करते ही उसके पति के मुर्दा शरीर में वापस जान आ गई। धोबिन का पति वापस जीवित हो उठा। इसलिए सोमवती अमावस्या के दिन से शुरू करके जो व्यक्ति हर अमावस्या के दिन भंवरी देता है, उसके सुख और सौभाग्य में वृद्धि होती है। पीपल के पेड़ में सभी देवों का वास होता है, अतः जो व्यक्ति हर अमावस्या को न कर सके, वो सोमवार को पड़ने वाली अमावस्या के दिन 108 वस्तुओं की भंवरी देकर सोना धोबिन और गौरी गणेश का पूजन करता है, उसे अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होती है। ऐसी प्रचलित परंपरा है कि पहली सोमवती अमावस्या के दिन धान, पान, हल्दी, सिंदूर और सुपारी की भंवरी दी जाती है। उसके बाद की सोमवती अमावस्या को अपने सामर्थ्य के हिसाब से फल, मिठाई, सुहाग सामग्री, खाने की सामग्री इत्यादि की भंवरी दी जाती है और फिर भंवरी पर चाया गया सामान किसी सुपात्र ब्राह्मण, ननंद या भांजे को दिया जा सकता है। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे किसी नए विषय के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।